पाँच मिनट में इंटीमेट एरिया को लाइटन करने का सबसे अच्छा और नेचुरल तरीका। फ्रेंड्स, वजाइना केयर आपके लिए बहुत ज़रूरी होती है। अगर आपकी वजाइना स्वस्थ नहीं होती तो कई तरह के रोग आपको घेर लेते हैं। अगर आप अपनी वजाइना को लाइटन करना चाहती हैं, प्राइवेट पार्ट को नेचुरल तरीके से लाइटन करना चाहती हैं, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कैसे होममेड नुस्खे के साथ अपने प्राइवेट पार्ट को, इंटीमेट एरिया को क्लीन कर सकती हैं, लाइटन कर सकती हैं। इससे पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को SCRIBE नहीं किया तो प्लीज़ SCRIBE कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आप मेरी जितनी भी आने वाली वीडियोज़ होगी उन सभी की नोटिफिकेशन को मिस नहीं कर पाएंगे। फ्रेंड्स, इंटीमेट एरिया में डार्कनेस काफ़ी सारे रीजंस की वजह से आ जाती है, चाहे फिर वो स्वीटनेस का कारण हो या फिर हार्मोनल इम्बैलेंस हो, ये प्रॉब्लम हर एक लड़की के साथ होती है। और अगर आप भी अपने प्राइवेट पार्ट को लेकर काफ़ी ज़्यादा चिंतित रहती हैं डार्कनेस को रिमूव करने के लिए, तो आज का वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होने वाला है। ये एक नेचुरल तरीका है जिससे आप अपने प्राइवेट पार्ट को लाइटन कर सकते हैं। तो चलिए आपको बताते हैं कैसे आप इस नुस्खे को तैयार करके अपने प्राइवेट पार्ट की सारी डार्कनेस को रिमूव कर सकते हैं, और वो भी बिल्कुल घरेलू और नेचुरल चीज़ों के साथ। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ने वाली है इस remedy को बनाने के लिए। सबसे पहले आपको चाहिए एलोवेरा जेल। ये नेचुरल एलोवेरा मैं यूज़ कर रही हूँ इस remedy को तैयार करने के लिए। दूसरी चीज़ फ्रेंड्स आपको चाहिए यहाँ पर कोकोनट ऑयल यानी नारियल का तेल, और ये आप देख सकते हैं ये प्योर नारियल का तेल हमने यहाँ पर लिया है। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर लास्ट इंग्रेडिएंट आपको चाहिए टमाटर। और अब हम इस remedy को बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, इसके लिए सबसे पहली चीज़ आपको एलोवेरा जेल लेनी है। एलोवेरा के अंदर काफ़ी सारी एंटी बैक्टीरियल, एंटी माइक्रोबियल और स्किन लाइटनिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं। ये आपकी त्वचा से कालेपन को दूर करने के लिए और पीएच लेवल को मेंटेन करने के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा माना जाता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप एलोवेरा की जेल को एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। और यहाँ पर मैं आपको एक बात और बता दूँ, अगर आप अपने इंटीमेट एरिया में नेचुरल वाली ये एलोवेरा को यूज़ नहीं करना चाहते, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा लस लसा पदार्थ होता है एक, और क्रीम की तरह इस remedy को बनाना चाहते हैं, तो आप मार्केट वाला जेल बड़ी आसानी से मिल जाता है मार्केट के अंदर, वो भी यूज़ कर सकते हैं। और नेचुरल एलोवेरा अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो डोंट वरी, ये भी यूज़ किया जा सकता है। अब हम इसका जेल एक बॉल के अंदर निकाल लेंगे। हम इस remedy के अंदर एक से दो चम्मच एलोवेरा जेल का यूज़ करने वाले हैं। अब इसके अंदर हम मिलाएंगे टमाटर का जूस, जिसके लिए आप टमाटर को बीच से कट कर लीजिए और इसका रस आपको इस remedy के अंदर डाल देना है। एक चम्मच टमाटर का जूस डाल देने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको चाहिए कोकोनट ऑयल यानी नारियल का तेल। एक चम्मच आप इसके अंदर नारियल का तेल डालिए और इन सभी चीज़ों को आप अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। फ्रेंड्स, इस remedy को यूज़ करने से पहले आप अपने इंटीमेट एरिया को काफ़ी अच्छी तरह से क्लीन कर लीजिए और उसके बाद इसे अप्लाई करके अच्छी तरह से मसाज कीजिए।
ये एक ऐसी remedy है जो कि बिल्कुल नेचुरल है और आपके डार्क प्राइवेट पार्ट को लाइटन करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। तो फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। इस remedy से आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलने वाला है। ये बिल्कुल नेचुरल है, कोई नुकसान नहीं होगा आपको और काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा। एंड गाइस, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे LIKE और SHARE ज़रूर कीजिएगा और साथ ही साथ हमारे channel को SUBSCRIBE करना बिल्कुल मत भूलिए। Thank you so much for watching. Bye.